Hello students, welcome back. आज हम करने वाले हैं best way to study online, ठीक है। ऑफलाइन स्कूल में, कोचिंग में, ये तो सबका पढ़ने का एक्सपीरियंस है, बट बहुत सारे बच्चे हैं जिनके लिए ONLINE पढ़ने का भी एक नया एक्सपीरियंस है, जिसको वो फर्स्ट टाइम फील कर रहे हैं, ठीक है। तो आई थिंक कि मुझे लगता है कि बहुत सारे बच्चों को इस चीज़ के अंदर प्रॉब्लम आ रही होगी, बट उनका क्या है प्रॉब्लम, आपने सुना ही होगा कि हर जो बीमारी है उसका इलाज होता है, ठीक है। तो जो आपकी प्रॉब्लम है उसका भी सॉल्यूशन मिलेगा, ठीक है। अगर आपको भी किसी टाइप की कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप मेरी वीडियो पूरे देखिए, ठीक है। मैंने इसमें आपके लिए क्या है टेन पॉइंट्स बनाए हैं, जिससे क्या है आप ज़्यादा अच्छा सा अच्छा स्कोर कर सकते हो अपनी क्लास के रिजल्ट में, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है दैट इज प्रॉपर रिसोर्स, ठीक है। आपके पास जो भी आप क्लास में हो उसकी आपके पास अच्छे से अच्छी जो बुक्स हैं वो होनी चाहिए, प्लस आपके पास इंटरनेट का कनेक्शन है वो होना चाहिए, ठीक है। अगर आपके फ़ोन में नेट नहीं चलता है तो फिर तो उस चीज़ का कोई फ़ायदा ही नहीं है बेटा। फिर आप एक दिन पीछे रहोगे, दो दिन पीछे रहोगे, धीरे धीरे आपका एक हफ्ते का बर्डन हो जाएगा, देन एक महीने का बर्डन हो जाएगा, देन उसके बाद मुझे लगता है कि आप उसको दोबारा से रिकवर कर पाओगे, ठीक है। तो आप अपना इंटरनेट है वो सिर्फ आप अपनी स्टडी के लिए ही यूज़ कीजिए। अगर आपके स्टडी का काम खत्म हो जाता है, आपको लगता है कि बस आज का मेरा जो शेड्यूल था वो खत्म हो चुका है, उसके बाद आप अपना एक्स्ट्रा जो भी आपका वर्क है उसके अंदर आप अपना इंटरनेट है वो यूज कर सकते हो। ऐसे नहीं है कि आप सुबह से उठते ही पबजी खेलने लगे और लास्ट में जब मैम ने होमवर्क दिया तब आप कह दोगे नहीं मैम नेट नहीं बचा था। तो इस तरीके से तो नेट बेटा किसी का भी नहीं बचेगा, है ना, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट आपको रखना है याद, दैट इज प्रॉपर रिसोर्सेज होने चाहिए आपके पास, ओके। नेक्स्ट है सेट गोल्स। कोई बात नहीं, अगर आपने इतना टाइम वेस्ट कर दिया है तो अगर आप आज भी मेरी वीडियो देख के अगर आप पढ़ना स्टार्ट करोगे तो भी आप बहुत अच्छे मार्क्स हैं आराम से ला सकते हो एटी परसेंट तक भी, और उससे ज़्यादा तो आराम से ला सकते हो, ठीक है। तो उसके लिए क्या है, सबसे पहले आपको अपना गोल सेट करना है कि मेरा एम कितना है। मुझे अब मैं नाइन्थ क्लास में हूँ, टेंथ में, इलेवेंथ में, ट्वेल्थ में, जो से जिस भी क्लास में मैं हूँ तो मुझे उसके अंदर सेवेंटी परसेंट चाहिए, एटी परसेंट चाहिए, एटी फाइव चाहिए, या मुझे क्लास में टॉप ही करना है नाइन्टी नाइन परसेंट ला के, ठीक है। वो आपकी मर्जी है, वो डिपेंड करता है आपके कैलिबर और आपके पोटेंशियल पे भी, आप कितना कर सकते हो, आपको कितना याद रहता है, ठीक है। नेक्स्ट अब इस चीज के लिए आपको करना पड़ेगा टाइम टेबल बनाना पड़ेगा, ठीक है। आप अपना डेली का जो स्टडी का टाइम टेबल है वो प्रिपेयर कीजिए। आप अपने स्कूल के होमवर्क के अकॉर्डिंग टाइम टेबल प्रिपेयर कर सकते हैं। अगर आपका स्कूल का होमवर्क नहीं मिल रहा तो क्या है, आप अपना फिर भी पर्सनल टाइम टेबल क्रिएट क्या है कर सकते हैं। तो अभी आपने बेटा बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट कर दिया है, तो आपको क्या करने पड़ेंगे, डबल एफर्ट्स करने पड़ेंगे। तो मेरे अकॉर्डिंग आपको दिन में कम से कम एट टू टेन आवर्स का स्टडी का टाइम टेबल बनाना चाहिए, ठीक है। इतना टाइम आपको क्या करना है, स्टडी करना ही करना है, ओके। नेक्स्ट है point that is find your strong and weak subjects, ठीक है। आप बैठो, आप अपने जिस भी आप पिछली क्लास में थे या उससे भी पिछले, या आप अपने पेरेंट्स, फ्रेंड्स या टीचर्स किसी से पूछ सकते हो कि आप कौन से सब्जेक्ट के अंदर वीक हो, कौन सा सब्जेक्ट है जिसमें आप स्ट्रांग हो। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको लगता है मैम मैं सारे सब्जेक्ट्स कर लूंगा बट मैथ समझ में नहीं आता, ठीक है, क्लास में सॉल्व कर ला करता हूँ तो कर लेता हूँ, बट जब पेपर की बात आती है मैं वहां पे जाके फॉर्मूला ही भूल जाता हूँ, ठीक है। तो आप अपने सबसे पहले स्ट्रॉन्ग और वीक सब्जेक्ट सेलेक्ट कीजिए, ठीक है। वीक सब्जेक्ट को आप ज्यादा से ज्यादा टाइम दीजिए और स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट को क्या है आप थोड़ा कम टाइम देंगे तो भी चलेगा। ओके, नेक्स्ट देखिए, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट मुझे लगता है कि ये क्या है आज के टाइम का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि बच्चे जिस चीज को मिस करें, that is daily work means daily work, ठीक है। अगर आपको स्कूल में रोज का काम मिल रहा है तो आप उसको प्लीज रोज ही खत्म कीजिए। ऐसा नहीं है कि आज तो थोड़ा सा काम था कोई बात नहीं इसको मैं कल कर लूंगा, तो बेटा वो कल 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 करते आपके ऊपर जितना काम का वो बंडल हो जाएगा जिसको आप इमेजिन भी नहीं कर सकते। और उसके बाद क्या है, आपके चाहे कितने ही आप टिप्स और ट्रिक्स देख लेना यूट्यूब पे, अपने फ्रेंड से पूछ लेना, आप उस चीज को कभी रिकवर नहीं कर पाओगे, ठीक है। आपके जो पास्ट की मिस्टेक है उसको भूल जाओ और आज से आप अपना डेली का काम डेली करना स्टार्ट करो। आप अगर पढ़ाई कर रहे हो तो आप किसी दूसरे के ऊपर एहसान नहीं कर रहे हो, ना आप अपने टीचर्स पे एहसान कर रहे हो, ना आप अपने पेरेंट्स पे एहसान कर रहे हो, ठीक है। तो आपको क्या करना है खुद के लिए, ठीक है, फॉर योर बेटर फ्यूचर आपको मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। तो अपने डेली का काम आप प्लीज डेली खत्म करें, ओके। नेक्स्ट है मेरा sixth, that is revise revise and revise, ठीक है। सपोज आपने मैम ने एक चैप्टर खत्म करवा दिया, आपको चैप्टर अच्छे से समझ में आ गया, तो उस चीज पर डिपेंड ना रहें कि मैम कहेंगे टेस्ट लूंगी उस दिन मैं उस चीज को दोबारा से रिवाइज करूंगा। अगर आप एट टू टेन आवर पढ़ रहे हैं और आपका एक दिन का काम खत्म हो चुका है तो आप क्या है अपना पिछला सिलेबस जो भी है वो रिवाइज कर सकते हैं, ठीक है। आज तक मैंने किसी इंसान को ऐसे नहीं देखा कि जिसके मतलब याद करने की इतनी पावर हो कि उसने एक बार बुक पढ़ी उसने पूरा पूरा रट्टा मार लिया हो, पूरा पूरा याद कर लिया हो, ठीक है। और बहुत सारे लोग हैं जो एक बार में कर भी लेते हैं, बट मुझे नहीं लगता कि मतलब वो कितने होते हैं, zero point zero zero one percent लोग होते हैं, ठीक है। और हम हैं क्या एक नॉर्मल एवरेज पर्सन। अगर मैं मेरी भी बात करूं तो मुझे भी क्या है एक हफ्ते बाद वो दोबारा से रिवाइज करना पड़ता है ताकि मुझे याद रहे, ठीक है। तो आप बच्चों के लिए भी मैं यही कहती हूँ कि please revise revise and revise, okay. Next है आपके लिए important tip, that is always attend test, ठीक है। चाहे आप ऑनलाइन पढ़ रहे हो, चाहे ऑफलाइन पढ़ रहे हो, चाहे स्कूल में पढ़ते हो, हमेशा क्या है आपको टेस्ट अटेंड करना चाहिए। चाहे आपको ऐसे लगता हो कि मुझे इस टेस्ट में एक वर्ड भी नहीं आता, फिर भी आपको टेस्ट देना है। क्यों? उस चीज के आपके कुछ फायदे हो सकते हैं। फर्स्ट, अगर आपके ज्यादा अच्छे नंबर आए तो आपको क्या होगा, हाँ ठीक है भाई मेरे तो अच्छे नंबर आ रहे हैं, मतलब मुझे और अगर मैं मेहनत करूंगा तो मैं तो बहुत अच्छा कर सकता हूँ मेरे फ्यूचर में, ठीक है। तो आपके लिए माइंड में क्या लेके आएगा, पॉजिटिव एटीट्यूड लेके आएगा, ठीक है। सेकंड है, सपोज आपका टेस्ट है और आपको कुछ भी नहीं आता, आपके उसके अंदर जीरो मार्क्स आए, तो आपको क्या मिलेगा वहां पे, एक लेसन मिलेगा।
सीखने के लिए कि मेरे दोस्त मेरे साथ वाले मेरे से कितने आगे निकल रहे हैं और मैं देखो यहाँ पे ज़ीरो पे बैठा हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ भाई मेरी लाइफ में, ठीक है? तो हमेशा क्या कीजिए, टेस्ट को ज़रूर अटेंड कीजिए, चाहे आपको कुछ आता हो चाहे आपको कुछ ना आता हो, ठीक है? क्योंकि क्या होता है कि आ, अगर खराब घड़ी भी है वो भी क्या है, एक दिन के अंदर दो बार सही टाइम बताती है, ठीक है? तो इस चीज को आप भूल जाइए कि मेरे कम नंबर आए तो मैम क्या सोचेंगे, मेरे कम नंबर आए तो मेरे पेरेंट्स क्या सोचेंगे। बेटा नंबर मैटर नहीं करता, आपकी NLEDGE मैटर करती है, ठीक है? अब देखिए नेक्स्ट, वन स्टेप हार्डर। इसका क्या मतलब है कि आपके पास बेसिक जो बुक है वह आप पढ़ चुके हो, वह आपको याद हो चुकी है, आपके हर टेस्ट के अंदर पूरे नंबर आ रहे हैं, ठीक है? अब उसके बाद हम क्या करते हैं, कुछ एक्स्ट्रा बुक पढ़ने की कोशिश करते हैं, ठीक है? एक्स्ट्रा बुक पढ़ेंगे, उसमें से कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, तो आपको क्या है, एक स्टेप थोड़ा सा हार्ड लेना है, मुश्किल लेना है। वाई? क्योंकि आपको पूरे सीबीएसई के अंदर, पूरे स्कूल के अंदर टॉप करना है, ठीक है? ऐसे नहीं है कि आप ऐसे रेस में भाग रहे हो जिसके अंदर एक ही पर्सन है। अगर कोई ऐसे रेस हो रही हो जिसमें एक बंदा भाग रहा हो तो ऑफकोर्स वही फर्स्ट आएगा, बट आपका क्या है, हमेशा हर बार कॉम्पिटिशन है। और जो बच्चे अगर बोर्ड्स में है तो आपका तो बच्चे लाखों बच्चों के साथ कॉम्पिटिशन है। अगर आप सिर्फ स्कूल में फर्स्ट आ रहे हो तो उस चीज़ का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि स्कूल में कितने बीस बच्चे, तीस बच्चे, ज़्यादा से ज़्यादा करें सौ बच्चे, दो सौ बच्चे, तो उसमें क्या हुआ, आपको लाखों के साथ कॉम्पिटिशन करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, एक स्टेप हार्ड भी लेना पड़ेगा अपनी लाइफ में, ठीक है? एंड नेक्स्ट उसके बाद आपका है प्रैक्टिस, प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस, ठीक है? एक स्टेप हार्ड लिया आपने, कुछ नया समझा, नया सीखा, ठीक है? उसके बाद आपको करनी है प्रैक्टिस। किस चीज की? आपके जो पहले आपको जो लर्न है उस पॉइंट की, आपने जो स्टेप हार्डर लिया उस पॉइंट की, ठीक है? आपकी जितनी भी NLEDGE है उस सब्जेक्ट से रिलेटेड, उसकी हमेशा क्या करनी है, प्रैक्टिस, प्रैक्टिस, प्रैक्टिस। और प्रैक्टिस कैसे कर सकते हो आप, सिर्फ टेस्ट देके, ठीक है? आप ऑनलाइन टेस्ट दो, ऑफलाइन टेस्ट दो, आप अपने बुक है अपने भाई को दे दो कि चलो भाई इस बुक के अंदर ये लेसन है, इसमें से मेरे से कोई भी क्वेश्चन पूछ ले, मैं बता सकती हूँ, ठीक है? आप अपने टीचर को बोल सकते हो कि मैम मेरा ये चैप्टर बहुत अच्छे से रिवाइज हो गया, मुझे फुल कॉन्फिडेंस है कि आप मेरे से कुछ भी क्वेश्चन पूछोगे ना, मैं आपको आंसर जरूर दे दूंगी या दे दूंगा, प्लीज आप मेरे से क्वेश्चन पूछो ना। मुझे नहीं लगता कि इस सिचुएशन पे कोई भी टीचर है वो मना करेगा कि नहीं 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 भाई मैं तो बिल्कुल खाली नहीं हूँ, तुम अपना अपना सॉल्यूशन खुद ही निकाल लो। ऐसा नहीं होता। हमेशा आपको क्या करनी है, प्रैक्टिस, प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस करनी है फॉर योर ब्यूटीफुल फ्यूचर, ठीक है? आपके फ्यूचर की बात कर रहे हैं हम, आपके टेंथ में ट्वेल्थ के अंदर मार्क्स आएंगे, आपके पेरेंट्स के नहीं आएंगे, ना ही आपके टीचर्स के आएंगे, ठीक है? एंड लास्ट पॉइंट है डू योर बेस्ट। हमेशा क्या है, अपना बेस्ट देने की कोशिश करो, ठीक है? एक्सक्यूज नहीं होना चाहिए कि मैम मेरे पास ये कमी थी इसलिए मैं ये नहीं कर पाया, ठीक है? मुझे लगता है कि आपके पास दिमाग की कमी है, आपके पास पैसों की कमी है, आपके पास टाइम की कमी है, या आपके पेरेंट्स आपको बुक्स नहीं ला के दे रहे हैं, या आपके पेरेंट्स आपको इंटरनेट नहीं चलाने देते हैं। ऐसा आई डोंट थिंक कि किसी बच्चे के साथ ऐसा कोई केस है, ठीक है? जब आपके पास सब कुछ है, आपके पास इतना अच्छा दिमाग दिया है भगवान ने तो आप उसका प्लीज़ कुछ यूज़ तो करो। तो क्या करना है आपको? डू योर बेस्ट आपको अपना सबसे बेस्ट देना है, ठीक है? उसका रिज़ल्ट चाहे कुछ भी हो। ओके उसके बाद आते हैं हम एक Magic Mantra पे, ठीक है? Magic Mantra क्या कहता है? One subject book and teacher आपका जो भी सब्जेक्ट है, उसकी हमेशा एक बुक खरीदें एक बारी में। क्योंकि आप मार्केट में जाते हो, अगर आप उसको बोलो कि नाइन्थ क्लास की साइंस की बुक दिखा दे तो आपको पाँच पब्लिशर की बुक दिखा देगा। अब ऐसे तो नहीं है कि वो पाँच बुक आप घर पे लेके आए, आपको तो एक में से समझ में नहीं आ रहा। क्योंकि क्या होता है, एक वर्ड होता है कॉपीराइट कॉपीराइट का मतलब होता है कि आप एज इट इज नहीं लिख सकते। जो चीज़ एनसीईआरटी में लिखी है वो आपको एस चाँद में नहीं मिलेगी। एस चाँद की जो बुक है वो आपकी आ, कोई और आर्यन पब्लिकेशन की जो भी बुक है उसके अंदर नहीं मिलेगी। हर बुक क्या होती है हमेशा अलग होती है। और बच्चे को अभी क्या है एक बारे में एक चीज़ ही समझ में आती है। तो आपको क्या करना चाहिए एक सब्जेक्ट की एक ही बुक रखनी चाहिए फॉर फ़र्स्ट टाइम लर्निंग ठीक है? रिवीजन के लिए अगर जब आपको हार्डर स्टेप लेना है तब आप दूसरी बुक के लिए क्या है जा सकते हो ठीक है? नेक्स्ट है सबसे important one teacher okay suppose मैं मेरे सब्जेक्ट की बात करती हूँ बायो के सब्जेक्ट की बात करें तो अगर आपको बायो मेरे से समझ में आती है तो आप अपनी बुक के जितने भी चैप्टर हैं वो सिर्फ़ आप मेरी वीडियो देख के मेरे से ही समझें, ठीक है? अगर आपको मेरे समझ में नहीं आता है, आपको लगता है कि नहीं मैम वो टीचर आपसे अच्छा पढ़ाते हैं तो मैं उस चीज़ के लिए आपको मना नहीं कर रही। आप उस टीचर के पास जाइए, आप उससे समझिए, ठीक है? मेन बात है यहाँ पे समझना, आपका फ्यूचर अच्छा करना, ठीक है? हमें इस चीज़ से कोई ज़्यादा प्रॉफिट नहीं होता है। ठीक है? तो हमेशा एक सब्जेक्ट की एक ही बुक फॉलो कीजिए प्लस एक ही टीचर को फॉलो कीजिए। क्योंकि अब मेरा पढ़ाने का तरीका अलग है बायो के तो यहाँ पे आप यूट्यूब पे देखोगे तो बीस पच्चीस टीचर हैं। तो आप हर किसी को देखोगे तो आप तो कंफ्यूज हो जाओगे एक लेसन में क्योंकि मैं अलग पढ़ाऊँगी, दूसरा अलग पढ़ाएगा, तीसरा अलग, चौथा अलग, पांचवा अलग, छठा अलग। तो इस तरीके से तो बच्चे के एक चैप्टर के अंदर ही खत्म हो जाएगा। पूरा साल उसका वो सोचेगा बस एक ही चैप्टर होता है। तो आपको क्या करना है, एक बुक लेनी है और उसके लिए क्या आपको एक बेस्ट टीचर ढूंढना है, चाहे वो बेस्ट टीचर कोई भी हो, कोई से भी सब्जेक्ट का, ठीक है? And next never cram always understand please कोई भी सब्जेक्ट है इंग्लिश हिंदी मैथ ऐसे साइंस फिजिक्स केमिस्ट्री एनीथिंग ठीक है? उसको कभी भी रट्टे नहीं मारने हैं। हमेशा उस चीज़ को क्या करना है, समझना है। आपको नहीं समझ में आता, आप टीचर से दो बार पूछो, तीन बार पूछो, पाँच बार पूछो, दस बार पूछो, ठीक है? बट एक जेन्युइन और सेंसेबल क्वेश्चन पूछो। ऐसे नहीं है कि क्वेश्चन लिखा हुआ है व्हाट इज़ सेल और आप मेरे से चार बार पूछ रहे हो मैम सेल क्या होता है? मैम सेल क्या होता है? बच्चे, जो बेसिक सी डेफिनेशन है, जो नोटबुक में लिखी हुई आप वही क्वेश्चन टीचर से पूछोगे तो टीचर तो ऑफकोर्स इरिटेट ही होगा ना। जो चीज़ आपको समझ में नहीं आती, उस टीचर उस बात के लिए आप टीचर्स के पास जाइए, ठीक है? तो प्लीज़ रट्टे मारने बंद कीजिए और हमेशा क्या है, याद करने पे, उस चीज़ को समझने पे फोकस कीजिए, ठीक है? And at last Thank you, all the best for your future.
That's all for today. I hope you have learned a lot. If you enjoyed the video, then like it, share this with your friends and subscribe to Dreamknowledge for more fresh content. Thank you.